Supreme court junior court assistant descriptive paper की एट्थ क्लास के अंदर आप सभी लोगों का मैं स्वागत करता हूँ। आज की जो क्लास है वो रीडिंग कॉम्प्रिहेंसिव passage के ऊपर बेस्ड रहने वाली है। यहाँ पर 30 नंबर का एक passage आपको दिया जाता है, उसके साथ आपको छः सवाल दिए जाते हैं। उन छः क्वेश्चंस के आपको आंसर passage में से रीड कर कर, passage में से सर्च कर कर लिखने होते हैं। सो आज की जो क्लास है इसी के ऊपर बेस्ड रहने वाली है। सो चलिए बिना किसी देरी के क्लास को स्टार्ट करते हैं। डायरेक्शंस यहाँ पर है। Question number one to six, read the following passage carefully and answer the questions given below. कहता है कि भाई जो ये passage है इसको आपको क्या केयरफुली यहाँ पर रीड करना है और जो इसके नीचे आंसर क्वेश्चंस दिए हुए हैं उनके आंसर्स आपको यहाँ पर करने हैं। Certain words phrases have been printed in bold to help you locate them while answering some of the questions. कहता है यहाँ पर कुछ ऐसे वर्ड्स हैं, कुछ ऐसे फ्रेजेज हैं जिनको यहाँ पर बोल्ड में कर दिया गया है, मतलब ब्लैक में जो ब्लैक है उनको हाईलाइट किया गया है ताकि जब आप उनके आंसर दो तो उनको ढूँढने में आपका टाइम वेस्ट ना हो, आपको यहाँ पर दिक्कत ना हो। ठीक है, चलिए सो अब यहाँ पर ये तो डायरेक्शंस होगी। अब हम यहाँ पर passage को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको हिंदी में बताता हूँ कि passage में एक्चुअल में passage आपको मैसेज डिलीवर क्या करना चाहता है। बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स थे कि सर आप लाइन टू लाइन हमें क्यों पढ़ाते हो, तो भाई सभी बच्चे आप सभी लोगों की तरह इंटेलिजेंट नहीं है, कुछ मेरे जैसे भी हैं जिनको थोड़ा सा लाइन टू लाइन में ही समझ में आता है। सो उनके लिए मुझे ये सब कुछ करना पड़ता है। तो होप सो आपको भी कुछ नया सीखने को मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आप देखें ऑर्गेनिक फार्मिंग। तो सबसे पहले तो आपको एक चीज़ यहाँ पर पता लग गया कि ये जो passage है ये यहाँ पर फार्मिंग के ऊपर बेस्ड रहने वाला है, क्योंकि ऑर्गेनिक फार्मिंग जो स्टार्टिंग होती है passage की, चाहे वो डेमोक्रेसी हो या गांधी जी ने किसी को कुछ कहा हो, वो सारी चीज़ें जो है वो स्टार्टिंग में ही आपको पता लग जाता है। तो यहाँ से सबसे पहले आपका निकल कर आ गया कि हमारा जो passage है वो बेस्ड रहने वाला है फार्मिंग के ऊपर, और फार्मिंग भी कैसे, जैविक खेती के ऊपर या ऑर्गेनिक फार्मिंग के ऊपर। Organic farming is either really expensive और really cheap depending on where you live and whether or not you are certified. कहता है भाई जो ऑर्गेनिक फार्मिंग है आपकी वो यहाँ पर महँगी है या सस्ती है, ये डिपेंड करता है इस चीज़ के ऊपर कि आप कहाँ रहते हैं और आप उस चीज़ में एक्सपर्ट हैं या सर्टिफाइड हैं या नहीं है। Not only are the natural pesticides and fertilizers increasingly marketed by agri business as costly as costlier than their chemical counterparts. कहता है कि not only कि आ, सिर्फ जो है ये जो पेस्टिसाइड्स एंड फर्टिलाइजर्स जो है मार्केट में आ, बढ़ते जा रहे हैं। किस वजह से इनको मार्केटेड किया जा रहा है एग्रो बिजनेस के द्वारा कि ये महँगे हैं, महँगे हैं as than their chemical counterpart. जो केमिकल काउंटर पार्ट्स होते हैं उनके जो केमिकल के जो यहाँ पर फर्टिलाइजर्स वगैरह हैं उनके कंपेयर में इनको क्या किया जा रहा है, बढ़ोतरी यहाँ पर इनको मार्केटेड किया जा रहा है, इनको बढ़ावा यहाँ पर दिया जा रहा है। But proving you are an organic farmer require certification, but ये प्रूव करना कि आप एक ऑर्गेनिक फार्मर हैं रिक्वायर सर्टिफिकेशन, एक सर्टिफिकेशन की ज़रूरत होती है, आपको एक सर्टिफिकेट होनी चाहिए कि हाँ आप ऑर्गेनिक फार्मर हैं, which is time consuming and expensive, जो कि टाइम कंज्यूमिंग है और यहाँ पर क्या है एक्सपेंसिव है, क्योंकि सर्टिफिकेट लेने के लिए आपको तीन चार साल का खेती का एक्सपीरियंस होना चाहिए और वो साथ में यहाँ पर पाँच और दस हज़ार रुपये उसकी फीस कुछ लगती है। इस वजह से क्या है टाइम कंज्यूमिंग भी है और यहाँ पर क्या है ये कॉस्टली भी यहाँ पर है, ठीक है। चलिए, In the USA, converting to organic agriculture is a huge undertaking for commercial farmers who have been relied on chemical fertilizers and pesticides for many decades. कह रहा है यूएसए के अंदर, अमेरिका के अंदर ऑर्गेनिक खेती के ऊपर फार्मर्स को वापस लेकर आना, कि जैविक खेती के ऊपर लेके आना, यहाँ पर क्या हो रहा है, थोड़ा बहुत क्या है यहाँ पर एक बहुत बड़ा चुनौती है, क्योंकि जो फार्मर्स हैं वो काफ़ी सालों से, डिकेड्स का मतलब काफ़ी सालों से केमिकल फर्टिलाइजर और जो आपके फसल बढ़ाने के लिए जो पेस्टिसाइड्स हैं उनका क्या कर रहे हैं, यूज यहाँ पर कर रहे हैं। But in India the conversion is no less arduous and far more ironic. कहता है लेकिन जो इंडिया है उसके अंदर ये बहुत ज़्यादा चुनौतीपूर्वक और बहुत ज़्यादा मुश्किल जो है वो यहाँ पर ये नहीं है। अब देखिए यहाँ पर ये ब्लैंक आपके पास आया है, यहाँ पर एक वर्ड, ठीक है, इसको आप क्या बोलेंगे, देखिए अगर आप ब्रिटिश इंग्लिश यूज कर रहे हैं तो वहां पर आप इसको बोलेंगे आ D U double O U S, arduous, arduous, ठीक है, मतलब चुनौतीपूर्ण, आर्डुअस, ठीक है। लेकिन अगर आप अमेरिकन इंग्लिश को यूज कर रहे हैं तो आप इसको क्या बोलेंगे, R J double O U S, arduous, arduous, ठीक है। अगर आप ब्रिटिश में बोलेंगे तो आर्डुअस, और अगर अमेरिकन बोलेंगे तो आप बोलेंगे आर्जुअस, ठीक है। तो दोनों ही मीनिंग है, बट आप इसको आर्डुअस और आर्जुअस दोनों ही बोल सकते हैं, बट बेस्ड ऑन कि आप ब्रिटिश इंग्लिश में, में बोल रहे हैं या फिर आप अमेरिकन जो है उसके अंदर इसको बोल रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पर Indian farmers are still mostly practising organic method. Indian जो फार्मर्स हैं वो क्या कर रहे हैं, वो ऑर्गेनिक मेथड्स की प्रैक्टिस कर रहे हैं, पास डाउन फॉर मिलेनिया, ठीक है। वो जो काफ़ी सालों से, मिलेनिया मतलब मिलेनियम्स मतलब काफ़ी सालों से वो क्या कर रहे हैं, ऑर्गेनिक खेती की प्रैक्टिस कर रहे हैं। Organic fertilizer and natural pest control are the only tool available to most of these farmers. Organic fertilizer जो खाद वगैरह हो गया या जो पेस्ट कंट्रोल हो गया, जैसे कि कई बार नीम का पानी डाला जाता है या और भी कोई चीज़ें हमें डाली जाती हैं जिससे कि कीट पतंगे दूर रहें फसल के ऊपर, वो हम काफ़ी सालों से प्रैक्टिस कर रहे हैं।
Who have always lacked the financial resources to explore chemical solution, क्योंकि इनके पास केमिकल सॉल्यूशंस को यूज करने के लिए रिसोर्सेज जो है उनकी हमेशा कमी रही है। But these farmers whose whose produce is as organic as they came can not afford to pay the fee required to gain official certification. But ऐसे किसान जिनकी खेती में से जो प्रोडक्ट आता है, जो फसल आता है, वो ऐसा ही ऑर्गेनिक है जैसा कि होना चाहिए, उसके बाद भी उसके बाद भी क्या होता है कि उनको ऑफिशियल सर्टिफिकेट लेने के लिए क्या कर सकते हैं, वो हायर जो फीस होती है उसको अफोर्ड नहीं कर सकते। मतलब कि कहने का ये है कि वो ऑर्गेनिक खेती कर रहे हैं, उनका फसल ऑर्गेनिक है, लेकिन उसके बाद भी उनको सर्टिफिकेट नहीं मिलती, वो सर्टिफिकेट नहीं ले पाते हैं क्योंकि उनके पास इतना पैसा नहीं है कि वो सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई कर सके। चलिए, as the international community adopt standards for organic agriculture, the challenges faced by farmer in the USA versus farmer in India in order to adopt are very different indeed. कहते हैं जैसे कि इंटरनेशनल कम्युनिटी के स्टैंडर्ड्स जो हैं वो ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर ने अपनाए हैं, the challenge, जो चैलेंज है फेस किए जा रहे हैं और फार्मर जो यूएसए में है और इंडिया वाले हैं वो भी यहाँ पर क्या कर रहे हैं, यहाँ पर बिल्कुल अलग है। The danger is that the well intentioned global move towards organic standards will make small organic farmer in countries like India who have never done anything but organic farming no longer able to sell their crops. कहते हैं इसका सबसे बड़ा चैलेंज यहाँ पर क्या होगा, सबसे बड़ा ग्लोबली अगर ये बन जाएगा और अगर इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को यूज करोगे तो जैसे कि पीछे आया था कि वो अब सर्टिफिकेट्स के लिए अप्लाई नहीं कर पाएँगे, ठीक है। वो यहाँ पर कुछ ऐसे फार्मर्स हैं जो कुछ नहीं कर रहे हैं लेकिन ऑर्गेनिक यहाँ पर खेती कर रहे हैं, लेकिन उनके पास सर्टिफिकेशन नहीं होगी, उनके पास स्टैंडर्ड्स को मेजर करवाने के लिए उनको कोई प्रमाणित नहीं करेगा। सो उनको यहाँ पर क्या आ जाएगा कि हालाँकि वो ऑर्गेनिक है, जैविक खेती कर रहे हैं, लेकिन उसके बाद भी वो अपनी फसल नहीं बेच पाएँगे क्योंकि सभी फसलों को बेचने के लिए मानक जो है इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स जो है वो यहाँ पर तय हो जाएँगे और गरीब किसान उन, उन स्टैंडर्ड्स को फॉलो करने के लिए जो सर्टिफिकेट मिलती है, जो उनको टर्म्स एंड कंडीशन होते हैं, उनको यहाँ पर फॉलो नहीं कर पाएगा और इसकी वजह से वो फसल भी नहीं बेच पाएगा, ठीक है। चलिए आगे चले। In response to the 26 billion dollar global market for organic food, the Indian central government set up National Institute of Organic Farming in October 2003। ठीक है, कहता है in response to the dollar 26 billion global market for organic food, 26 billion, 26 billion dollar का ग्लोबल मार्केट जो है ऑर्गेनिक फूड का जो सेट हो रखा है आपका, उसके रिस्पॉन्स में, उसमें अपनी भागीदारी के लिए भी इंडियन गवर्नमेंट ने in national institute of organic farming के नाम से एक इंस्टीट्यूट को ओपन किया अक्टूबर 2003 के अंदर। The purpose of this institute is to formulate rules, इसका काम क्या था, फॉर्मुलेट करना, मतलब कि रूल्स को सेटअप करना, रेगुलेशंस को बनाना and certification of organic farm products in conformity with international standards, और सर्टिफिकेट्स को प्रोवाइड करवाना किसके, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के मानकों के अनुसार आपका, ये इसका काम था यहाँ पर, ठीक है। चलिए, The institute has its offices across the country and has appointed certifying agencies for organic farm products for the domestic market. इसने जो है, इसने डिफरेंट डिफरेंट कंट्री में इनके जो है ऑफिस वगैरह थे और सर्टिफाइंग एजेंसी जो है उन्होंने भी यहाँ पर डोमेस्टिक मार्केट्स के अंदर उन्होंने सेटअप किया है। The certifying agency agencies are accountable for confirming that any product sold with the new Indian organic logo is in according with international criteria and launch major awareness and marketing com, com, uh, com, campaign campaigns in India and abroad. ठीक है, कह रहा है यहाँ पर अब उस कंपनी का क्या है वो अकाउंटेबल है, मतलब कि वो जवाबदेह है किसके लिए, कंफर्म करने के लिए कि जो भी मार्केट में इंडियन जो है ऑर्गेनिक लोगों के साथ जो माल बेचा जा रहा है वो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग हो, और इसके साथ में ही अवेयरनेस के लिए जो है एक कैंपेन वगैरह जो इंडिया के अंदर और बाहर भी ऑर्गेनिक खेती के लिए चलाना है यहाँ पर। ठीक है, चलिए, organic farming has been identified as major thrust area of the tenth plan of the central government. ये मेजर एरिया जो मेजर जो हाईलाइट जो है ऑर्गेनिक फार्मिंग उसको मेजर हाईलाइट माना जाता है टेंथ प्लान का, गवर्नमेंट का जो सेंट्रल गवर्नमेंट का टेंथ प्लान आया था उसका। One billion rupee have been allotted to the aforementioned National Institute of Organic Farming alone for the tenth five year plan. दसवें फाइव ईयर प्लान के अंदर वन बिलियन रुपी जो है वो मेंशन किए गए थे इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ ऑर्गेनिक के लिए, ताकि वो फार्मिंग के अंदर ध्यान दे सके, उसको बढ़ावा दे सके। Despite this, most of Indian organic farms are not officially considered organic. Most of Indian farms are organic by default. कहता है जितने भी इंडियन के वो जो फार्मर्स है ना उनको ऑफिशियली जो है ना ऑर्गेनिक कंसिडर नहीं किया जाता, बट बाय डिफॉल्ट वो सारे ऑर्गेनिक है। मतलब कि वही केस आ गया सर्टिफिकेट वाला। ठीक है, जब तक भैया प्रमाणित के लिए आपको सर्टिफिकेट, चाहे आपने घर में बैठ के, चाहे आपने पीएचडी तक की पढ़ाई कर रखी हो, लेकिन जब तक दिखाने के लिए आपके पास दसवीं की सर्टिफिकेट नहीं है, आप दसवीं पास भी नहीं माने जाएँगे। फिर चाहे आपको पीएचडी का ज्ञान हो और चाहे आपने सारे ब्रह्मांड का ज्ञान ले रखा हो, ठीक है, तो वही वाली बात है, यहाँ पर जब तक सर्टिफिकेट नहीं मिलेगी, बेचारे किसान चाहे ऑर्गेनिक खेती कर रहे हो, चाहे वो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड से बेहतरीन कर रहे हो, उन बेचारों को नहीं माना जाएगा कि वो ऑर्गेनिक खेती यहाँ पर कर रहे हैं। ठीक है, बड़ी गलत बात है ये तो। ठीक है, the irony and difficulty of the new governmental push for organic agriculture is that 65 of the country crop area is organic by default. कहता है कि जैसे कि कंपनी पुश कर रही है गवर्नमेंट की ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर की तरफ, उसमें से पैंसठ प्रतिशत तो हमारे किसान जो है वो ऑलरेडी ही ऑर्गेनिक खेती की तरफ ध्यान दे रहे हैं। वो क्या करेंगे, खाद भी ऑर्गेनिक डाल रहे हैं, ठीक है, आप गोबर की खाद जैसे हमारे डालते हैं, उसके अलावा वो नीम के पत्तों का पानी का छिड़काव करते हैं, कपूर का आपको काम करते हो, और ऑलरेडी जो है पैंसठ परसेंट जो किसान है वो ऑलरेडी यहाँ पर क्या कर रहे हैं, ऑर्गेनिक खेती यहाँ पर कर रहे हैं। ठीक है, अकॉर्डिंग टू ए स्टडी, एक स्टडी के अनुसार, ठीक है, by the somewhat degrading term they mean that small farmers locate mostly in the eastern and northern northern eastern region of the country have no choice except to farm without chemical fertilizer or pesticides. कह रहा है भाई यहाँ पर Degrading term they mean that degrading का जो मीनिंग है वो यहाँ पर क्या हो रहा है कि स्मॉल फार्मर्स जो है वो जो ईस्टर्न पार्ट में और नॉर्थ नॉर्दर्न ईस्टर्न पार्ट के अंदर जो है कंट्री के वहाँ पर रहते हैं और उनके पास कोई चॉइस ही नहीं है कि वो बिना केमिकल फर्टिलाइजर और पेस्टिसाइड के यहाँ पर क्या करें, यहाँ पर खेती करें। Though this is true in many cases, ये बहुत सारे केसेज में ट्रू भी है। It is also true that a significant number of them have chosen to farm organic organically as their forefathers have done for thousand of years. कह रहा है अब उनमें से बहुत सारे जो फार्मर्स हैं उन्होंने ऑर्गेनिकली जो है, अ, अ, जो ऑर्गेनिक आपका जो खेती है, जैविक खेती, उसको चुना है क्योंकि उनके फोर फादर्स जो थे या फिर जो उनके पूर्वज जो थे वो भी इसी तरह की जो खेती है वो करते आ रहे थे, तो उन्होंने भी ऑर्गेनिक जो फार्मिंग है उसको यहाँ पर क्या कर लिया, चूज यहाँ पर कर लिया। ठीक है, चलिए उसके बाद many have seen for themselves to to affect the chemical farming, many have seen for themselves the effects of chemical farming, soil erosion and loss of soil nutrients, loss of nutrition in food and human disease resulting from the chemical that, uh, inevitably seep into the water table, all the reason of the urgent demand for organic food and farming. अब देखो यहाँ पर क्या कह रहा है, उनमें से बहुत सारे लोगों ने महसूस किया, देखा है कि केमिकल के इफेक्ट्स क्या-क्या होते हैं, क्या-क्या उसके दुष्प्रभाव उनको देखे हैं कि भूमि की उर्वरक शक्ति जो है वो सॉइल एरोजन होता है भूमि का, ठीक है, उसकी भूमि की उपजाऊ शक्ति खत्म हो जाती है, न्यूट्रिएंट्स खत्म हो जाते हैं, जो न्यूट्रिशन होने चाहिए फूड के वो खत्म हो रहे हैं, बीमारियाँ यहाँ पर बढ़ रही है। ठीक है, इसके अलावा जो केमिकल है जो पानी के दौरान पानी के साथ जो बहता है, जो केमिकल जो पानी में आता है उसको भी यहाँ पर उन्होंने महसूस किया है क्या seep into the water table, मतलब जो पानी है उसके अंदर भी केमिकल का दुष्प्रभाव यहाँ पर देखा जाता है। कि ये सारी चीजें यहाँ पर रेस्पॉन्सिबल और सारी चीजें यहाँ पर क्या दिखाती है कि अर्जेंट डिमांड है कि भाई अब केमिकल को छोड़ के ऑर्गेनिक खेती के ऊपर आपको आना चाहिए। ठीक है, चलिए, India currently has only 1426 certified organic farms. India में अभी फिलहाल के लिए 1426 ऑर्गेनिक फार्म है। This statistical discrepancy reveals that the weak link in the organic economic chain is certification. कहता है यहाँ पर, यहाँ पर ये रिवेल करता है कि ये जो चीज़ें हैं, जो ये 1426 ही क्यों हैं, यहाँ पर जो स्टेटिक्स हैं वो यहाँ पर आपको बताते हैं कि यहाँ पर जो एक वीक चेन है वो यहाँ पर क्या है कि आपकी organic economic chain is certification, कि जो सर्टिफिकेशन है वो यहाँ पर वीक चेन है, कि मतलब कि 65% जो फार्मर्स हैं वो यहाँ पर क्या कर रहे हैं कि ऑर्गेनिक खेती कर रहे हैं, बट ऑर्गेनिक खेती करने के बाद भी ये नंबर सिर्फ 1426 है क्योंकि उनके पास सर्टिफिकेट नहीं है और विदाउट सर्टिफिकेट उनको ऑर्गेनिक फार्मर जो है यहाँ पर नहीं माना जाएगा। सो इस वजह से ये जो बीच का जो एक वीक चेन जो है वो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर वो है आपकी सर्टिफिकेशन की सर्टिफिकेट यहाँ पर नहीं मिल पा रही क्योंकि वो अफोर्ड नहीं कर पा रहे उस चीज़ को। Under current government policy take four years for a farm to be certified as organic. और जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था, चार साल लगते हैं आपको सर्टिफाइड होने में कि हाँ ये ऑर्गेनिक खेती यहाँ पर कर रहा है। The cost of preparing the report is flat fee of rupees पाँच हज़ार and the certificate itself cost another rupees पाँच हज़ार। वही जो मैंने बताया था दस हज़ार रुपये है फ्लैट फी, मतलब कि बिल्कुल डायरेक्ट सीधा पाँच हज़ार रुपये है आपकी रिपोर्ट तैयार करने की, और उसके बाद सर्टिफिकेट देने के पाँच हज़ार, दस हज़ार रुपये लगते हैं, और गरीब किसान इतने पैसे अफोर्ड जो है वो नहीं कर पाता। While these cost are bearable for the new industrial organic green houses, they are equal to more than an entire year's income of the average small farmers. ठीक है, कह रहे हैं जबकि ये जो कॉस्ट है दस हजार रुपए की, ये जितने भी नए इंडस्ट्रियल ऑर्गेनिक ग्रीन हाउस जो बन रहे हैं आपके, उनके लिए तो ये बेरेबल है, मतलब उनके लिए तो ये वहन कर सकते हैं, लेकिन एक गरीब किसान जो है, एवरेज स्मॉल किसान है, उसके लिए ये तो पूरे पूरे साल की इनकम ही दस हजार रुपए उस बेचारे की, वो सर्टिफिकेट क्या लेगा, इस वजह से उसको यहाँ पर सर्टिफिकेशन लेने में दिक्कत हो रही है। If the cost of travel and inspection are include, और अगर इसके अंदर जो कॉस्ट है अगर वो भी इंक्लूड कर दी जाए तो एक किसान की पूरे साल की इनकम के छोटे किसान के बराबर ये कॉस्ट यहाँ पर आपकी पड़ती है। ठीक है, चलिए। In the United States, an organic farm plan and organic handling plan must be submitted to a USDA uh, accredited private or state certification program. कहते हैं यूनाइटेड स्टेट के अंदर कोई भी ऑर्गेनिक फार्म प्लान आपका है या फिर ऑर्गेनिक हैंडलिंग प्लान है, वो सबमिट किया जाता है यूएसडीए के सामने या फिर स्टेट सर्टिफिकेशन प्रोग्राम के सामने। The plan must explain all current growing and handling methods, और वो सारे आपके जो मेथड्स उनको एक्सप्लेन वहाँ पर करेगा। And any material that will used, और ऐसा एक्स्ट्रा मटेरियल जो यहाँ पर यूज होगा in the present and any future plan plan must be include as well. और इसके साथ ही जो अदर आपका फ्यूचर प्लान होंगे वो भी यहाँ पर इंक्लूड किए जाएंगे। Records for the last five year must be presented, land must be chemical free. और यहाँ पर record for last five year का जो है वो भी आपको प्रेजेंट करना होगा कि लैंड जो है वो केमिकल फ्री है for three year prior to harvest, जब से खेती से करने से तीन साल पहले तक की आपको तीन साल पहले तक वो केमिकल उस पर यूज नहीं हुआ होना चाहिए। So as conventional farmer can not receive the organic label for that transitional years. ठीक है, इसके अलावा जो आपके जो कन्वेंशनल फार्मर है, जो आपके परंपरागत फार्मर्स आ रहे हैं, वो यहाँ पर ऑर्गेनिक लेबल नहीं ले पाते क्योंकि वो जो अब ईयर्स चले आ रहे हैं उनके अंदर जो ये सर्टिफिकेशन वगैरह होती है कि तीन साल तक आप यूज ना करो, वो यहाँ पर नहीं हो पाता है। This will generally mean a decrease in income, और यहाँ पर इससे क्या होता है कि इनकम के अंदर डिक्रीज होता है। क्रॉप्स में भी less plentiful than with conventional fertilizer and pesticides and yet the higher price of organic product won't yet be possible. कहता है भाई जब ऑर्गेनिक यूज करते हो तो उसमें फसल इतनी ज-, ये कह रहे हैं यहाँ पर लेस प्लेंटीफुल होती है, ठीक है, कन्वेंशनल फर्टिलाइजर से, और यहाँ पर जो पेस्टिसाइड्स वगैरह आप यूज करते हो उससे, और जो हायर प्राइस है यहाँ पर जो ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स का वो भी यहाँ पर आपको नहीं मिल पाता है। Many farmers can not afford the transaction even if they want to. कहता है बहुत सारे फार्मर्स तो संक्रमण का खतरा भी यहाँ पर उठाने के लिए, अ, उ-, अ, जो है, अ, कैन, अ, अ, संक्रमण का खतरा भी यहाँ पर अफोर्ड नहीं कर सकते, जबकि वो चाहते हैं कि यार चलो कोई बात नहीं है, हम यहाँ पर पेस्टिसाइड्स वगैरह यूज कर लें अगर, क्योंकि हमें अच्छी कीमत नहीं मिल रही, ना चाहते हुए भी वो यहाँ पर उसको उठाने के लिए क्या है, विवश है। One solution of the small farmers dilemma of how to both certify and survive in that of community of certification. कहता है अब ये फार्मर्स के लिए मुश्किल है कि वो कैसे सर्वाइव करें और कैसे सर्टिफिकेशन ले। अगर वो पेस्टिसाइड्स वगैरह यूज नहीं करते तो उनकी फसल अच्छी नहीं होती है, और अगर यूज करते हैं तो वो सर्वाइव नहीं कर पाते क्योंकि उनको अच्छी कीमत यहाँ पर नहीं मिल पाती है। In community certification communities on a non profit basis take charge of the certification process themselves. कहते हैं कम्युनिटी सर्टिफिकेशन जो होता है communities on a non profit basis के ऊपर जो सर्टिफिकेशन प्रोसेस है वो खुद के लिए भी यहाँ पर चार्जेस वगैरह लेते हैं। They evaluate the farmers community commitment, commitment, uh, to the step, uh, uh, stu-, stewardship of the soil and examine from many angle whether the food is being grown in environmentally sensitive way or not rather than technical standards. वो कहता है भाई यहाँ पर स्टूवर्डशिप ऑफ द सॉइल, वो क्या कहते हैं जो फार्मर्स की कमिटमेंट होती है कि वो जो सॉइल है उसकी गुणवत्ता को यहाँ पर मेंटेन रखेंगे, तो एग्जामिन मैनी एंगल, बहुत सारे एंगल से उनकी गुणवत्ता की जांच की जाती है कि जो फूड है वो कैसे एनवायरनमेंट के अंदर आपका ग्रो किया जा रहा है बजाय कि टेक्निकल स्टैंडर्ड्स के यहाँ पर, ठीक है। इन सारी चीज़ों के ऊपर उनको क्या किया जाता है यहाँ पर, इन सारी चीज़ों के ऊपर यहाँ पर जो कमेटी है वो यहाँ पर क्या करती है, जांच आपकी करती है, ठीक है। While, uh, community certification may be viable solution on the local level, कह रहा है भाई लोकल लेवल के ऊपर जो कम्युनिटी, अ, जो सर्टिफिकेट्स हैं वो यहाँ पर एक सॉल्यूशन हो सकता है। It is our opinion that in the global market place less than exact technical standards will never be enough for today's consumer and in today's largely poisoned environment. कहता है in the global market place, global market place के अंदर less than exact technical standards will never be enough for today's consumer. कह रहा है कि जितना जो स्टैंडर्ड आपको मेंशन किया गया इंटरनेशनल मार्केट में उससे कम का स्टैंडर्ड आज के कंज्यूमर के लिए क्या है यहाँ पर इनफ नहीं रहने वाला है टुडेज लार्जली पॉइजन इन्वायरमेंट, क्योंकि जो इन्वायरमेंट है वो बहुत ज़्यादा जहरीला हो गया है, इसलिए जो स्टैंडर्ड डिसाइड किए गए हैं उनके अकॉर्डिंग ही आपकी जो यहाँ पर फूड या फार्मिंग है वो यहाँ पर होनी चाहिए। It shouldn't be either और इसके अलावा यहाँ पर क्या कहता है ये, furthermore such soft guidelines can easily backfire on the farmers themselves. कहता है फर्दर मोर का मतलब such soft guidelines can easily backfire on the farmers themselves, कि ये जो सॉफ्ट गाइडलाइंस जो यहाँ पर ये दी जा रही हैं ये किसानों के लिए खुद के लिए ही बैकफायर हो सकती है, मतलब खुद के लिए ही वो नुकसानदायक हो सकती है। As a system not based on fact must be definition subject to local political, इसके बाद आपका ब्राइबरी एंड फेवरेटिज्म एक्सेट्रा। कहता है कि अगर आप सारी चीज़ें एक ऐसा सिस्टम होगा जो फैक्ट्स के ऊपर के ऊपर डिपेंड नहीं है, तो वहाँ पर क्या होगा, लोकल पॉलिटिक्स जो होगी, लोकल राजनीतिक चलेगी, घुसखोरी वहाँ पर चलेगी, या फिर आपका जो नेपोटिज्म वगैरह है, जो आपका फेवरेट है उनको भाई सर्टिफिकेट दे दो, बाकी को नहीं दो, ये यहाँ पर चलेगा। कहता है अगर आप इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग नहीं चलते हो और लोकल सर्टिफिकेट के ऊपर चलते हो कि भाई लोकल आदमी वहाँ के जो है वो सर्टिफिकेट दे रहे कि आदमी सही काम कर रहा है, फसल सही जमा, सही चला रहा है, जबकि उसके पास कोई भी ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं है, ऑफिशियल उसके पास कोई भी चीज़ नहीं है, तो यहाँ पर वो क्या कर सकता है, वहाँ पर घुसखोरी बढ़ेगी, आपकी लोकल पॉलिटिक्स चलेगी, इसको दे दो, इसको सर्टिफिकेट मत दो, और जो आपका फेवरेट है उसको आगे ले आओ, बाकी को पीछे कर दो, ये यहाँ पर समस्याएँ देखने को मिलेंगी। India must find a way to keep the strict international organic standard intact if it want to complete, compete in the international market for organic food. कहता है कि आपको स्ट्रिक्ट इंटरनेशनल ऑर्गेनिक स्टैंडर्ड्स जो है इंडिया को वो रखने पड़ेंगे अगर वो इंटरनेशनल मार्केट में कंपीट करना चाहता है। But but is there a way to do without leaving small farmer out in cold. कहता है लेकिन ये काम नहीं हो सकता छोटे फार्मर्स को बाहर छोड़कर। आउट इन कोल्ड का मतलब होता है कि फ्रेज होती है आउट इन कोल्ड, इसका मतलब होता है कि किसी को अपने से अलग करके, ठीक है। सो मतलब कि आप फार्मर्स को अपने से अलग कर कर ये काम नहीं कर सकते हो। One obvious solution for the government to subsidise these certification fee. कहते हैं एक सॉल्यूशन क्या है, सब्सिडी दी जाए इन दो दस हजार रुपए की फीस इनके ऊपर, इनफ टू मी के viable option for ordinary farmer, और एक सभी जो फार्मर्स हैं उनके लिए एक खुला एक इजी जो है वो यहाँ पर एक ऑप्शन आपके लिए बनाया जाए हर किसान के लिए, not just for new organic factory farmers and green house. और ये सभी किसानों के लिए होना चाहिए, सिर्फ फैक्ट्री जो लगा रहे हैं, ऑर्गेनिक फैक्ट्री जो लगा रहे हैं या फिर जो ग्रीन हाउस जो बना रहे हैं उनके लिए नहीं होना चाहिए, बड़े फार्मर्स के लिए, ऑर्डिनरी फार्मर्स के लिए भी ये रूल्स यहाँ पर होने चाहिए, ठीक है। Banks also could provide a more level playing field for small farmers. और जो बैंक है उनको भी यहाँ पर क्या करना चाहिए, आपको जो है प्लेइंग फील्ड जो है उनको आ, जो फील्ड्स वगैरह हैं वो यहाँ पर उनको क्या है प्रोवाइड करवाना चाहिए। खेती के ऊपर लोन वगैरह की यहाँ पर बात हो रही है। Currently almost all bank loans are for pure pure crop farmers. अभी तक जितने भी लोन्स होते हैं वो जो बड़े फार्मर्स हैं, जो पूरे अच्छे जमे जमाए जो फार्मर्स हैं उनके लिए है। While many of these big business farmers are harmful chemical and process, जो बड़े फार्मर्स बिजनेसमैन है, जबकि वो हार्मफुल क्या करते हैं, यूज करते हैं केमिकल अपने प्रोसेस के लिए। Small farmer fertilizing their soil with recycled organic waste, जबकि जो छोटे किसान हैं वो यहाँ पर फर्टिलाइज करते हैं अपनी लैंड को किससे, ऑर्गेनिक वेस्ट से, जो जैविक गोबर की खाद वगैरह जो मैंने बताई उससे। Are usually ineligible for insurance much less state subsidies, जबकि वो जो किसान है जो ऑर्गेनिक खेती कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं इंश्योरेंस के लिए एलिजिबल नहीं होते हैं और स्टेट सब्सिडीज वगैरह जो है वो भी इनको यहाँ पर क्या है नहीं दी जाती है। सो यहाँ पर ये क्या है, ये आपका passage कंप्लीट हो गया। अब देखते हैं आपसे कौन-कौन से सवाल यहाँ पर पूछे गए हैं और किन-किन सवालों का जवाब आपको यहाँ पर देना है। चलिए अब आ जाते हैं अपने क्वेश्चंस के ऊपर। सो सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर क्या है, what role does the National Institute of Organic Farming have to play in the organic farming area? कि in National Institute of Organic Farming क्या रोल प्ले कर रहा है यहाँ पर ऑर्गेनिक फार्मिंग एरिया के अंदर, इसका आंसर देना है। पाँच नंबर का ये सवाल है। Why according to the author, जो ऑथर है आपका passage का उसके according is the term organic by default degrading. Organic जो शब्द है बाय डिफॉल्ट वो डिग्रेडिंग क्यों हो रहा है, नीचे क्यों आ रहा है, ये भी पाँच नंबर का है। Which of the following are responsible for increasing demand for organic food and organic farming, कौन कौन से रीजंस हैं यहाँ पर वो रिस्पॉन्सिबल है किसके लिए, ऑर्गेनिक फूड और ऑर्गेनिक फार्मिंग की डिमांड यहाँ पर बढ़ाने के लिए, पाँच नंबर का है। What according to the author is a major problem with organic farming in India, organic farming की जो आ, करने के लिए इंडिया में कौन सी सबसे मेजर प्रॉब्लम्स है, ये भी पाँच नंबर का है। बीस नंबर का यहाँ पर हो गए चार सवाल। इसके आगे हैं यहाँ पर सिमिलर मीनिंग, मतलब सिनोनियम्स आपको यहाँ पर करने हैं, पाँच नंबर के हैं, पाँच सिनोनियम्स आपको दिए हुए हैं, एक नंबर के एक, इनका आपको क्या बताना है, सिनोनियम आपको बताना है, एक एक या दो दो सिनोनियम आपको यहाँ पर लिखने हैं, बट आपको यहाँ पर कितने लिखने हैं, तीन सिनोनियम। इसके बाद ये है एंटोनियम्स, एंटोनियम्स आपके यहाँ पर हो गए अपोजिट इन मीनिंग, ये भी पाँच है, पाँच नंबर के हैं, इनके भी तीन तीन आपको यहाँ पर लिखने हैं। अब आपको करना क्या है एक बार वो सुन लो बड़े आराम के साथ, ठीक है। अब देखो कल है बारह तारीख, कल आपकी क्लास होगी नहीं, ठीक है, कल मैं ऑफ हूँ, कहीं आउट ऑफ स्टेशन हूँ, ठीक है। सो आपके लिए होमवर्क है भाई। अब होमवर्क क्या है आपके लिए, जिनको भी पता है होमवर्क कहाँ सबमिट करवाना है, एक बार मैं पहले बता दूँ, होमवर्क बाद में बताऊँगा। हमारा टेलीग्राम चैनल है, टेलीग्राम चैनल है Fun Learn by Anuj और fun learn by Anuj doubts, ठीक है, ये ये ग्रुप है और ये चैनल है, दोनों को आप फॉलो कर लो। और इस ग्रुप के अंदर आपको अपना होमवर्क लिखना है पेज के ऊपर, उसकी फोटो खींचनी है और ग्रुप के अंदर डाल देना आपको, ठीक है। आपके जो पीछे भी बच्चों ने जो precis writing और ऐसे लिखा है डिजिटल इंडिया के ऊपर और बहुत सारी चीज़ों के ऊपर, उनके आज मैं चेक कर दूँगा या फिर मैं कल करूँगा या जैसे भी होगा मैं आपको प्रोवाइड करवा दूँगा। और ये होमवर्क भी मैं आपका चेक करूँगा। आपको करना क्या है, इन सबके आपको आंसर्स लिखने हैं पेज के अंदर, ठीक है।
पेज के ऊपर इनके आंसर लिखने। और एक बात और, कम से कम आपको सभी के जितने भी आंसर्स होंगे इनको आपको लाइन वाले उसके अंदर लिखना है, लाइन लगा लेना। और आपको मैक्सिमम, मैक्सिमम आपको यहाँ पर दस, आठ से आठ से नौ लाइन के अंदर ही आंसर को लिखना है। कोशिश करना कि आप सात से आठ लाइन के अंदर इस आंसर को लिखोगे, ठीक है। एग्जैक्ट आपको आंसर लिखना है, अपनी लाइन चुन लेना, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, और इतने के आगे यहाँ पर मार्क कर लेना, ऐसे डॉट, ऐसे ऐसे स्टार बना लेना, ऐसे देखो मैं बताऊं, ऐसे आठ लाइन चुनी, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, और इसके नीचे यहाँ पर स्टार बना देना, मतलब यहाँ पर एक आंसर खत्म हो जाएगा। और इसी के अंदर ही आपको अपना आंसर जो है वो लिखना है। छः के छः सवालों के आपको आंसर देने हैं, और जो आपके एंटोनियम सिनोनियम है उनके पांच एंट, हर एक वर्ड का जो भी एक वर्ड है इसके आगे इसका एक दो तीन चार पाँच, पांच वर्ड आपको हर किसी के पांच पांच वर्ड जो है वो यहाँ पर आपको लिखने हैं। तो पांच ये हो गए, मतलब पच्चीस वर्ड आप यहाँ से तैयार कर लोगे और पच्चीस वर्ड आप यहाँ से तैयार करोगे, टोटल पचास वर्ड जो है वो आपके यहाँ पर तैयार हो जाएंगे, ठीक है। सो इन चीज़ों को आपको ध्यान रखना है, होमवर्क आपको सबमिट कर देना है। और जो तेरह तारीख की क्लास होगी आपकी, कितने तारीख की, तेरह तारीख की क्लास होगी, उसमें इसके आंसर्स मैं आपको वीडियो में बताऊंगा, सारे आंसर्स लिख के, जिससे कि आपको आइडिया लगेगा और आप अपने आंसर्स को मैच भी कर पाओगे कि आपने कहाँ कुछ क्या गलती यहाँ पर की है, ठीक है। सो समझ में आ गया, passage आपको दे दिया है, क्वेश्चंस बता दिए हैं, होमवर्क करो। Fun learn by Anuj official Telegram channel है, fun learn by Anuj doubt channel है, उसके अंदर जुड़ जाओ, वहां पर अपना होमवर्क सबमिट करवाओ, फोटो क्लिक करके साफ सुथरा अपना लिखो, अच्छी राइटिंग में लिखो, और इसी के साथ ही होमवर्क डेली करो। कल मैंने आपको वीडियो में बता दिया था दो सौ बच्चों का सिलेक्शन होना है, पाँच हज़ार बच्चे पास किए हैं। अगर अड़तालीस सौ बच्चों की भीड़ में आप भी बाहर होना चाहते हैं तो कोई जरूरत नहीं हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने की, लीव कर सकते हो इसी वक्त। और अगर आप उन दो सौ बच्चों में लक्की बच्चे बनना चाहते हो तो अपना काम करो, सबमिट करवाओ और मेहनत करो, ठीक है। सो मिलते हैं आपसे अगली क्लास में तेरह तारीख को, तब तक के लिए इतना ही। Thank you so much, नमस्कार। हार्डवर्क करते रहिए, कोई दिक्कत हो तो टेलीग्राम के ऊपर आप मुझे मैसेज करना, रिप्लाई करने की मैं पूरी कोशिश करूंगा। शुक्रिया।